हेलो गाइस, मैं पीयूष आप सबका स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल एसोसिएट लर्निंग पर। सो गाइस, आज देखते हैं किस तरीके से काउंसलिंग प्रक्रिया होगी। इस तरह होगी काउंसलिंग। सबसे पहले रजिस्ट्रेशन कराना होगा आपको। आवेदक को रोल नंबर, जन्मतिथि व रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर ओटीपी मिलेगा, इसी के माध्यम से रजिस्ट्रेशन करना होगा। ठीक है, इससे आपका रजिस्ट्रेशन हो जाएगा। इसके अलावा फिर डॉक्यूमेंट अपलोडिंग होगी। प्रोफाइल लॉगिन होने के बाद आवेदक को पहले से भरी प्रविष्टि के अनुसार दोबारा डॉक्यूमेंट्स नए ऑप्शन अनुसार अपलोड करना होगा। जब आपने शुरुआत में फॉर्म भरा था तब भी आपसे कुछ ऑप्शंस भरवाए थे, साथ ही साथ आपके कुछ डॉक्यूमेंट्स लगवाए थे। तो अब क्या होगा, पहले आपको रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। रजिस्ट्रेशन के लिए आपको आपका रोल नंबर, जन्मतिथि और जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है उसको डाल करके आप उस फॉर्म को ओपन कर सकते हैं और अपने आप को रजिस्टर कर सकते हैं। जैसे ही रजिस्ट्रेशन हो जाएगा उसके बाद डॉक्यूमेंट्स अपलोडिंग होगी। डॉक्यूमेंट्स जो भी आपने डेटा भरा है उसी के अकॉर्डिंग आपको क्या होना करना पड़ेगा, सारे डॉक्यूमेंट्स लगाने होंगे। इसके बाद चॉइस फिलिंग का ऑप्शन ओपन हो जाएगा, फिर आपको चॉइस फिलिंग करनी होगी। तो एमपी ऑनलाइन के माध्यम से विषयवार, जिलावार, स्कूल के क्रम में ऑप्शन को दर्ज कराना होगा। इसमें पोर्टल शुल्क के साथ शुल्क भरकर चॉइस लॉक करनी होगी। आखिरी दिन तक चॉइस संशोधन कर सकते हैं। यानी कि आप जब रजिस्ट्रेशन करा लेंगे, उसका डॉक्यूमेंट अपलोड कर देंगे, उसका चॉइस फिलिंग होगी कि आप कौन सा, कौन से माध्यम से विषय चाहते हैं, कौन सा ज़िला चाहते हैं, कौन सा स्कूल चाहते हैं, तो उसके ऑप्शंस भरवाए जाएंगे। इसमें आपकी चॉइस भरवाई जाएगी, तो जो भी आपको चॉइस लेनी है उसी के अकॉर्डिंग आप उसे भर देंगे। उसके बाद सिलेक्शन लिस्ट निकाली जाएगी। सिलेक्शन लिस्ट में क्या होगा, चॉइस फिलिंग के बाद सिलेक्शन लिस्ट जारी की जाएगी जिसमें दस्तावेजों का सत्यापन होगा। अब ये क्या होता है, यानी जब आप पहले रजिस्ट्रेशन कर देंगे, उसके बाद डॉक्यूमेंट्स को अपलोड कर देंगे, फिर आप अपनी चॉइस भर देंगे। चॉइस भरने के बाद होगा क्या, जो भी सिलेक्शन लिस्ट है, ठीक है, सरकार के द्वारा वो सिलेक्शन लिस्ट जारी की जाएगी। अगर आप उस सिलेक्शन लिस्ट में सेट होते हैं, यानी कि अगर आप उस सिलेक्शन लिस्ट में आते हैं, आपका नाम उसमें होता है, तो आपको फिर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाया जाएगा। ठीक है, तो जिला सहायक संयुक्त स्तर पर चयनित आवेदक के मूल दस्तावेजों का सत्यापन उसी जिले में किया जाएगा जिस जिले के लिए चयन हुआ है। तो जो भी आपने चॉइस फिल करी होगी और जहां पर भी आपको मिला होगा, बस वहीं पर जाकर के आपको अपने डॉक्यूमेंट्स का वेरिफिकेशन कराना होगा। इसके बाद आप सभी के नियुक्ति पत्र जारी कर दिए जाएंगे, यानी वर्ग तीन में चयनित कैंडिडेट की नियुक्ति कर दी जाएगी। सभी प्रक्रिया के बाद नियुक्ति पत्र दिया जाएगा। यह लोक शिक्षण आयुक्त के साइन से जारी किए जाएंगे। ठीक है, तो लास्ट में आपको नियुक्ति पत्र जारी हो जाएगा और इसी के साथ पूरी प्रक्रिया भी कंप्लीट हो जाएगी। तो इसमें आपको सबसे पहले क्या करना होगा, सबसे पहले आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा। जब रजिस्ट्रेशन हो जाएगा उसके बाद आपको अपने डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने होंगे, फिर आपको चॉइस फिलिंग करनी होगी, फिर सिलेक्शन लिस्ट आएगी। उस सिलेक्शन लिस्ट के हिसाब से जिस ज़िले में, जिस स्कूल में, जहाँ पर भी आपको बुलाया जाएगा, आपको वहाँ जा कर के डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराने होंगे। और जब डॉक्यूमेंट वेरीफाई हो जाएंगे उसके बाद आपका नियुक्ति पत्र जारी किया जाएगा।
ठीक है, उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें।